Class 8 exercise 4.5 question number 2. A rhombus whose diagonals are 5.2 and 6.4 centimeter long. आपको ये ड्रॉ करना है। सेम टू सेम क्वेश्चन 4.2 का क्वेश्चन नंबर 1 का थर्ड पार्ट, 4.2 क्वेश्चन नंबर 1 थर्ड पार्ट, ये दोनों ही क्वेश्चन सेम है। अब इनको ड्रॉ करते हैं, कैसे हैं वो चेक करते हैं। सबसे पहले हम बनाएंगे इसका रफ फिगर। ये देखिए, एक रोम्बस बोला है उन्होंने ए बी सी डी, ये मैंने अपनी तरफ से नाम दिया है, इनको लेबलिंग किया है ए बी सी डी। इसमें दो डायगोनल्स हैं, 6.4 का और 5.2 का। अब इसमें साइड्स नहीं दी, एंगल्स नहीं दिए, तो इनको हमें एक डिफरेंट तरीके से बनाना है। तो देखते हैं कैसे बनाते हैं। सबसे पहले सबसे पहले हम कोई भी एक डायगोनल ले लेते हैं, 6.4 या 5.2। मैं 6.4 ले रही हूँ, आप चाहें तो 5.2 भी ले सकते हैं। मैंने लिया है 6.4, ए सी 6.4। इसके बाद हमें इसका बनाना है परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। इस पर बनाना है हमें परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। परपेंडिकुलर बाइसेक्टर कैसे बनता है? यहाँ पर हमने ये इसको रखा और मोर देन हाफ, यानी 6.4 का आधा कितना हुआ 3.2, यानी 3.2 से ज़्यादा हमें इसको मेजर करना है। और इस तरह से ये देखिए, ये हाफ से ज़्यादा है। अब इसको हमें इस तरह से दोनों साइड आर्क बना देना है सी से। सेम टू सेम हमें ए के साथ करना है, ए से करना है। ये देखिए, ऊपर भी इंटरसेक्टिंग पॉइंट मिल गया, नीचे भी मिल गया। अब इन्हीं लाइंस को हमें ज्वाइन कर देना है। ये हमारा बन गया perpendicular bisector. Perpendicular bisector means जो इस लाइन को इक्वली पार्ट्स में डिवाइड भी किया और सभी एंगल्स इसके जो इंटरनल हैं वो 90 डिग्री के हैं। अब बात करते हैं दूसरा डायगोनल। दूसरा डायगोनल का कितना लेंथ है? 5.2। तो 5.2 का हाफ अगर हम करते हैं तो कितना होता है? 2.6 सेंटीमीटर। तब हमें क्या करना है, हमें राउंडर से सिक्स टू पॉइंट सिक्स मेजर करना है।
और ये जो हमें सेंटर पॉइंट मिला है, इस सेंटर पॉइंट से हमें ऊपर भी और नीचे भी 2.6, 2.6, टोटल कितना हो गया हमारा 5.2 का डायगोनल। अब ये जो पॉइंट्स हमें मिले हैं इनसे हमें ज्वाइन कर देना है। ये बी पॉइंट हो गया और ये हमारा हो गया डी पॉइंट। ये हमारा रोम्बस रेडी है। सबसे पहले हमने किया रफ फिगर, फिर हमने बनाया फेयर फिगर, फिर लेबलिंग करना है तो नीचे ये वाला जो लाइन है ये 6.4 है और ये वाली लाइन है जो 5.2 सेंटीमीटर है। फोर चीज़ है steps of constructions. Steps of construction में हमने क्या किया, सबसे पहले एक लाइन ड्रॉ करी, draw line A C 6.4 centimetre, draw perpendicular bisector of A C, then we take a arc of 2.6 centimeter on both sides and join all the lines AB, BC, CD and DA and we get rhombus, जिसके हमें सिर्फ डायगोनल्स दिए हुए थे, साइड्स नहीं दी हुई थी।